तो फ्रेंट्स यहां मैंने सबसे पहले पानी को बॉयल कर लिया है अब हम उसमें यह सोया चाप डाल देंगे इसे मैंने पॉलो थीन में ऐसे एक रबर बैंड बांद दिया अच्छी तरह से टाइट से ताकि इसमें पानी ना जाए अब इसको पॉलो थीन को इसी के साथ इसम में डिप करें यह देखिए फ्रेंड यह अच्छी तरह से बॉयल हो चुकी है अब मैं गयस का फ्लेम कर दूंगी और इसे थोड़ी देर ठंडा होने के बाद निकाल लूंगी पॉलो थीन में से फिर आगे का प्रोसेस में बाद में दिखाएंगी यह मैंने सारी सोया चाप निकाल लिया है यह थाली में अब हम इसके अंदर से यह स्टिक निकाल लेंगे झाप से निकल जाईगी यह देखिए इसके अंदर से मैंने सारी सिक्स निकाल ली है अब हम इन्ने कर लेंगे कि जेड़े इस तरह से कट कर लें इसे ऐप चाहें तो कि मैंने सारी सवस्दाउय को और यहां पर मैंने कड़ाई में तेल गरम हो चुका है अब हम उसमें यह थोड़ी थोड़ी करके अपनी सोया चाप डालेंगे मैंने एक बारी में आधी सोया चाप डाली है आधी हम बाद में फ्राय करेंगे अच्छे से हम इने मीडियम लो फ्लेम पर फ्राय करेंगे यह देखिए थोड़ा थोड़ा रंग बदलने भी लगा है यह देखिए क्रायंट्स हमारी सोया चाप अच्छी तरा से फ्राय हो चुकी है अब हमें निकाल लेते हैं मैंने सारी सोया चाप को फ्राय कर लिया है अब हम चलते हैं इसको मेडिनेट करने के प्रोजिस पर तो सबसे पहले हम इसमें बटर डाल देंगे बटर आप अपने अकोर्डिंग कम या जादा कर लें फिर हम इसमें दही डाल देंगे अगर आप दही की कॉंटिटी बढ़ा रहे हैं तो आप टमाटर की कॉंटिटी कम कर सकते हैं अब हम इसमें चाट मसाले डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे अब इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स हो चुका है अब चलते हैं हम इसे पकाने के प्रोसेस पर यहां मैंने लस्षन हरी मिर्च टमाटर अद्रक और थोड़ी सी प्याज को काट लिया है अब हम इन चारों को ग्राइंड कर लेंगे और इसको एज़िटीज ऐसे ही यूज़ करेंगे हमारा अच्छी से गरम हो चुका है यह मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं अब इन खड़े में तुझे बाल देंगे और इससे थोड़ा सा बूंद लेंगे अब हम इसमें यह कठा हुआ प्याज जाल देंगे आश्याज कर लेंगे ज्याज कर लेंगे तक इसको अब जाया हूं अब हम प्यास में थोड़ा सा नमक डाल देंगे नमक डालने से जलदी से गॉल्डन हो जाएगी यह देखिया हमारी प्यास गॉल्डन हो चुकी है अब हम इसमें पाने डाल देंगे थोड़ा सा अब इसको पेस्टी तरह बना लेंगे अब इसको पेस्टी तरह बना कर तयार कर लिया है अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं यह मैंने टमाटर और लसन अद्रक को ऐसे व्राइन कर लिया है अब हम इस पेस्टी को इसमें डाल देंगे अब हम इसमें डाल देंगे कि सबसे पहले हम थोड़ी से डालेंगे इसमें पर यह मैंने दनिया पाउटर डाल दिया है देड़ चमने दनिया पाउटर डाल दिया है कि इसमेरी लाल मिर्च डाल देंगे अब इसे मिर्च कर देंगे अच्छी तरह से इतनी सारी मिर्च देखके घपराईएगा नहीं कश्मेरी लाल मिर्च बस कलर के लिए होती है अब हम अपने मसालों को अच्छे से पका लेंगे मसालों को तब तक पकाएं जब तक कि मसाले साइड से तेल ना छोड़ दे मैंने ढख दिया है इसे अब थोड़ी देर तक मैं इसे ढख के लो फ्लेम पर पकाऊंगी आईए हम दुबारा देख लेते हैं हमारे मसालों ने तेल छोड़ा है या नहीं यह देखिए थोड़ी देर तक और पकाएंगे हम इसे मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है अब हम इसमें अपनी सोया चाप डाल देंगे यह सोया चाप डाल दें इसमें यह अच्छी तरह से मैडिनेट भी हो रखी है आई सोया चाप को अच्छी से मिक्स कर लेंगे यह हमने सोया चाप को अच्छी से मिक्स कर लिया है अब हम इसमें पानी डाल देंगे आप अपने हिसाप से पानी कम या जादा कर लें मुझे थोड़ी से थिक ही चाहिए तब ही मैंने कम पानी डाला है अब इसे अच्छी से मिक्स कर लें अब इसे डख कर थोड़ी देर तक पकाएंगे अब हम इसमें थोड़े से मसाले डाल देंगे जो लास्ट में डलते हैं यहाँ थोड़े सा गरम मसाला डाल दिया है मैंने और थोड़ी सी कसूरी मेती डाल देंगे हम इसमें यह optional है आप चाहें तो skip भी कर सकते हैं पर कसूरी मेती डालने से इसका flavor बहुत अच्छा आता है इसे डख कर कुछ मिनट तक पकाएंगे यह देखिए हमारी सोया चाप बन कर तयार है एक बार ऐसे चला लेंगे इसे देखिए कितनी थीक और कितनी टेस्टी लग रही है यह आईए अब हम इसे serve कर लेते हैं यह देखिए सोया चाप को serve कर लिया है मैंने इसके साथ मैंने रखे है राइस देखने में कितनी यम्मी और डिलेजिस लग रही है यह आप इस recipe को एक बार अपने घर में इसी तरह से बना कर ट्राइ करें आपको यह recipe बहुत पसंद आएगी यकीन मानिये फ्रेंट्स बहुत अच्छा बन कर तयार होता है